एक कहावत है, 3 में न 13 में मृदंग बजावे डेरा में, यानी अधिकार नहीं होने पर भी अधिकार का ढिंढोरा पीटना। यही हाल है चीन का। 370 हटने के बाद आखिर क्यों खलबलाया है चीन, जिसकी वजह से सीमा पे विवाद कर रहा है। और भारत ने उसके चाल को विफल करने के लिए उसके सबसे बड़े सहयोगी को चुराया। चीन में खुदाई के दौरान मकबरे से मिले अजीब किस्म के लिक्विड, जिसे अमृत कहा जा रहा है। चीन के मिलिट्री एक्सपर्ट ने की इंडियन आर्मी की तारीफ, कहा अमेरिका और रूस से भी है पीछे। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। 70 सालों से भारत में एक ऐसी सरकार थी जिसने कभी भारत को सुपर पावर बनाने की नहीं सोची, बल्कि यहाँ पर लूट खसोट ही चलती रही। जिस तरह से पिछले 6 सालों से भारत सरकार काम कर रही है, अगर उसी तरह से पहले कर रही होती तो आज तक भारत सुपर पावर बन जाता। खैर, आगे भी अगर ऐसा ही चलता रहा तो भारत को सुपर पावर बनने से कोई नहीं रोक सकता, और ये बहुत बड़ी बात नहीं है आज के परिप्रेक्ष्य में तो बिल्कुल नहीं है, क्योंकि नेतृत्व जिस तरह से काम कर रहा है भारत का, वह उसी दिशा में जा रहा है। कैसे आपको बता दूं, आज विश्व के किसी भी क्षेत्र या संगठन की भारत की गैर मौजूदगी में कल्पना नहीं की जा सकती है। यह महाशक्ति बनने की दिशा में बढ़ते कदम की पहचान है। कोई भी देश, चाहे वो बड़ा हो, शक्तिशाली हो या छोटा हो, सभी भारत के साथ अपने रिश्ते बढ़ाना चाहते हैं। एक तरफ अमेरिका G7 में भारत की एंट्री की बात कर रहा है, तो वहीं मालदीव भारत को अपना कहने में गर्व अनुभव करता है। कोरोना के समय में भारत ने लगातार अपनी डिप्लोमेसी को काफी मजबूत किया है। इसी दौरान भारत ने अपनी कूटनीतिक पहुंच को यूरोप के नॉर्डिक बाल्टिक देशों यानी कि Denmark, Norway, Sweden, Finland, Iceland, Estonia, Lithuania, Latvia तक पहुंचाया है। इन देशों के साथ अपने रिश्तों को नया आयाम देने की योजना भी बनाई है। और खास बात यह है कि भारत के साथ इस तरह के रिश्तों को बढ़ाने में इन देशों ने भी उत्साह दिखाया। इससे अगर किसी देश की जलने भुलने की नौबत आ गई तो वह है चीन, क्योंकि भारत इन देशों के साथ नजदीकी बढ़ाकर आसानी से इस क्षेत्र में चीन के प्रभाव को कम कर सकेगा। विश्व के मानचित्र पर इन देशों की स्थिति देखकर इनकी रणनीति का महत्व का आंकलन किया जा सकता है। यह क्षेत्र भारत के लिए कई मोर्चों पर काफी खास है और इसी तरह से इन 8 देशों के लिए भारत एक अहम साझेदार साबित हो सकता है।
एक तरफ भारत को इन क्षेत्रों से कई प्रकार के मिनरल्स मिल सकते हैं, तो वहीं अटलांटिक क्षेत्र में चीन और रूस के बढ़ते प्रभाव को कम करने के अपनी मौजूदगी बढ़ाने का मौका भी मिल सकता है। दूसरी तरफ इन देशों को भी चीन और रूस के प्रभाव को कम करने के लिए भारत जैसी किसी उभरती महाशक्ति की जरूरत है, जिससे कि नॉर्डिक बाल्टिक क्षेत्र में बैलेंस ऑफ पावर बना रहे और शांति बनी रहे। एक दूसरे की जरूरतों को देखते हुए मार्च महीने से ही नॉर्डिक बाल्टिक के देशों के राजदूतों द्वारा कम से कम 15 राजदूत स्तर की बैठकें हुई। ये बैठक हर शुक्रवार को आयोजित होती थी, जिसमें कई स्तरों पर दोनों देशों की तरफ से अवसर तलाशे जाते थे, जिससे ये सभी देश भारत के साथ अपने संबंधों को आगे बढ़ा सके। और अगर साधारण भाषा में कहा जाए तो कोरोना ने नॉर्डिक बाल्टिक क्षेत्र को भारत के और नजदीक ला दिया है। इन देशों के साथ कई मुद्दों पर भारत की लगातार बातचीत जारी है, जैसे कि जेनरिक दवाएं, ग्रीन एनर्जी और पर्यावरण में व्यापार के मौके, IT, cyber सुरक्षा, ई-गवर्नेंस। इसके अलावा निवेश और उद्योगों को बढ़ावा देने के लिए भारत की ओर से खाद्य और कृषि क्षेत्र में भी अवसर देखे जा रहे हैं। कुछ ही दिनों पहले भारत ने डेनमार्क के साथ ऊर्जा के क्षेत्र में एक डील साइन किया था। इस डील में बिजली उत्पादन के विभिन्न प्रभावी विकल्पों को जोड़ने की बात की गई थी। वहीं डेनमार्क, स्वीडन और नॉर्वे के कई स्तर पर भारत से अपने संबंध को बढ़ाने पर जोर दे रहे हैं। चिकित्सा विज्ञान में बड़े स्तर पर अपनी खोज को साझा करने के लिए भी ये देश भारत की मदद चाहते हैं। यह क्षेत्र रणनीतिक रूप से बेहद खास है, जहां चीन रूस के साथ मिलकर अपने प्रभुत्व को बढ़ा चुका है। लेकिन कोरोना ने भारत को मौका दिया है, जिससे वह इस क्षेत्र में अपनी स्थिति मजबूत कर सकता है और चीन को एक कड़ी टक्कर दे सकता है। चीन के BRI की वजह से अब शायद उन देशों को यह समझ में आ गया है कि चीन BRI का इस्तेमाल दूसरे देशों को कर्ज के जाल में फंसाने के लिए करता है। शायद इसी कारण से अब इन देशों ने उस क्षेत्र में भारत जैसी उभरती महाशक्ति के साथ संबंध बढ़ाना शुरू कर दिया है। क्या चीन भारत के साथ विवाद इसलिए कर रहा है क्योंकि भारत ने 370 हटाया है? लद्दाख में जारी सैनिक तनाव के बीच पाकिस्तान में चीनी दूतावास के प्रवक्ता के ट्वीट से कुछ ऐसा ही मालूम पड़ रहा है। उसके इस ट्वीट ने राजनीतिक हलकों में विवाद खड़ा कर दिया। चीनी दूतावास के प्रवक्ता वांग सियानफेंग ने लद्दाख में भारत और चीनी सैनिकों के बीच जारी गतिरोध को भारत के पिछले साल जम्मू कश्मीर से आर्टिकल 370 को खत्म करने के फैसले से जोड़ दिया। वांग ने अपने ट्वीट में चीन के खुफिया मंत्रालय से जुड़े एक विशेषज्ञ के लेख को भी शेयर किया।
हालांकि विवाद पैदा होने के बाद चीनी राजनयिक ने अपना ट्वीट डिलीट कर दिया। ट्विटर पर खुद को पाकिस्तान में चीनी दूतावास का प्रवक्ता बताने वाले वांग के शेयर किए गए इस आर्टिकल में सीमा पर जारी ताजा तनाव को कश्मीर के दर्जे में आए बदलाव से जोड़ा गया। वांग ने लिखा कि कश्मीर की यथास्थिति के दर्जे में एक तरफा बदलाव के भारत के फैसले से चीन और पाकिस्तान की संप्रभुता के लिए एक चुनौती पैदा हो गई। इससे भारत पाकिस्तान और चीन भारत संबंध और ज्यादा जटिल हो गए हैं। बताया जा रहा है कि वांग पाकिस्तान में मीडिया का काम देखते हैं। हालांकि यह ट्वीट उनकी निजी राय हो सकती है, लेकिन ऐसा पहली बार है कि किसी चीनी अधिकारी ने सीमा पर जारी ताजा तनाव को कश्मीर के दर्जे में आए बदलाव से जोड़ा है। इसमें खास तौर पर लद्दाख को केंद्र शासित प्रदेश बनाने का फैसला, जिसकी वजह से तिलमिलाया है चीन, जिससे चीनी ड्रैगन काफी नाराज है। लद्दाख में जारी ताजा विवाद को सुलझाने के लिए भारत और चीन के वार्ताकार वैसे तो लगातार बातचीत कर रहे हैं। आपको बता दें, पिछले साल 5 अगस्त को जब भारत ने जम्मू कश्मीर से आर्टिकल 370 को खत्म किया था, तब चीन ने बयान जारी करके भारत के इस फैसले की आलोचना की थी। साथ ही जम्मू कश्मीर शासित प्रदेश बनाए जाने के फैसले पर भी नाराजगी जताई थी। चीन ने कहा था कि भारत सीमा के मुद्दे पर सतर्कता बरते, कोई भी ऐसा कदम नहीं उठाए जिससे सीमा का मुद्दा और जटिल हो जाए। वांग ने जिस लेख को शेयर किया है, उसमें लेखक वांग सीदा ने अपने लेख के शुरुआत में कहा था कि भारत ने पिछले साल अगस्त महीने से ही लगातार एक तरफा फैसले जम्मू कश्मीर की स्थिति को बदलने की खातिर लिया है और साथ ही भारत लगातार क्षेत्रीय तनाव को भड़का रहा है। इस आर्टिकल का टाइटल था भारत दोहरे आत्मविश्वास से अंधा हुआ। वांग सीदा ने कहा कि भारत के इस कदम से क्षेत्रीय शांति को गंभीर खतरा पैदा हो गया है। इससे चीन और पाकिस्तान की संप्रभुता के लिए बड़ी चुनौती पैदा हो गई है। वांग ने आगे लिखा, चीन पक्ष की ओर से भारत ने नक्शे में एक नया इलाका खोल दिया है। शिनजियांग और तिब्बत के अंतर्गत आने वाले इलाके को लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश में शामिल किया है। पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर को अपने कथित जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश में शामिल कर लिया है। इससे चीन को कश्मीर विवाद में बाध्य किया है। साथ ही चीन और पाकिस्तान को कश्मीर मुद्दे पर जवाबी कार्रवाई के लिए मजबूर किया है। इससे भारत और चीन के बीच सीमा विवाद सुलझाने का मामला और ज्यादा पेचीदा हो गया है। चीन में कोरोना से कितनी मौतें हुई? ड्रैगन ने जो नंबर सबके सामने रखे उस पर दुनिया यकीन नहीं कर पा रही है और ऐसा दावा किया जा रहा है कि चीन ने वुहान में मौतों के आंकड़ों को 10 गुना कम करके दिखलाया।
वुहान में मौतों का सरकारी आंकड़ा मात्र 2524 है, मगर वाशिंगटन यूनिवर्सिटी और ओहियो स्टेट यूनिवर्सिटी की रिसर्च कहती है कि वुहान में जनवरी से मार्च के बीच में 36,000 लोगों की मौत हुई। यह स्टडी वुहान के शमशानों के डेटा पर आधारित है। स्टडी के मुताबिक जनवरी से मार्च के बीच वुहान के शमशानों में 24 घंटे अंतिम संस्कार हो रहे थे। चीन के मुताबिक वुहान में कोरोना का पहला केस जनवरी की शुरुआत में आया था, मगर उससे पहले दिसंबर 2019 में ही चीनी मेडिकल फॉर्म्स पर निमोनिया जैसी बीमारी की चर्चा शुरू हो गई थी। जनवरी खत्म होते होते वुहान के अस्पतालों की कमर टूटने लगी थी। उनके पास 90,000 बेड थे। होटल स्कूलों में 1 लाख बेड्स का इंतजाम और किया गया, मगर तब तक बीजिंग ने आधिकारिक आंकड़ा सिर्फ 33,000 का दिखाया। 23 मार्च तक चीन ने वुहान में बाकी जगहों पर 42,600 डॉक्टर और हेल्थ केयर्स भेजे। वहां 90,000 पहले से मौजूद थे, लेकिन 23 मार्च तक चीन ने सिर्फ 50,000 मामले दिखाए। दोनों यूनिवर्सिटीज ने वुहान के 8 शमशानों में हलचल का डेटा जुटाया। उनके मुताबिक 25 जनवरी तक इन शमशानों में 24 घंटे अंतिम संस्कार होने लगे थे। रिसर्चर्स ने सारे डेटा के आधार पर कहा कि फरवरी से पहले ही वुहान में चीन के आधिकारिक आंकड़ों से 10 गुना ज्यादा मामले सामने आ चुके थे। आमतौर पर वुहान में शमशान रोज 4 घंटे चलते हैं, लेकिन 90 लाख आबादी वाले शहर में आमतौर पर रोजाना 136 अंतिम संस्कार होते थे। मगर जिस स्पीड से वहां अंतिम संस्कार हो रहे थे, उस हिसाब से दिन में 816 मरीजों का दाह संस्कार हो रहा था। इसके अलावा मोबाइल शमशान अलग से है। किसी किसी दिन वुहान में 2100 मौतें हुई। सारे सोर्स से डेटा जुटाने के बाद यह पता चला है कि वुहान में 23 मार्च तक करीब 36,000 लोगों की मौतें हुई, जो कि उनके बताए गए आंकड़े से 10 गुना ज्यादा है। चीन में 7 फरवरी तक कोरोना के 3 लाख से 12 लाख मामले थे। इस वक्त कहा जाता है कि 6,800 से 7,200 लोगों की मौत हो चुकी थी, जबकि चीन ने इसे सिर्फ 13,600 इन्फेक्शन और 545 मौतें बताई थी।